नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूं चांद कुबा। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक बहुत ही अहम statutory body that is Central Information Commission की। हम सब जानते हैं कि आर्टिकल 19(1) ए के तहत हमें right to freedom of speech and expression मिला हुआ है। उसी freedom of speech and expression के अधिकार के तहत राइट टू इंफॉर्मेशन को भी फंडामेंटल राइट डिक्लेयर किया जा चुका है by honourable Supreme Court of India. And इस राइट टू इंफॉर्मेशन को हम तक पहुंचाने के लिए 2005 में सरकार के द्वारा राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट लाया गया एंड उस एक्ट को प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट किया जा सके, उसमें जो हमें अधिकार मिले हैं वो हम तक पहुंच सकें, इसे इंश्योर करने के लिए Central Information Commission and State Information Commission का गठन किया जाता है। आज हम सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के बारे में जानेंगे, जानेंगे कि इसके कितने मेंबर्स होते हैं, कौन उन्हें अपॉइंट करता है, इनकी टर्म्स एंड कंडीशंस क्या हैं, इनके फंक्शंस, रोल्स, रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ड्यूटीज, ये सारी चीजें आज हम कवर करेंगे। 2019 में राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट में कुछ अमेंडमेंट्स भी लाई गई थी, उन अमेंडमेंट के तहत क्या चेंजेस लाए गए उनको हम यहाँ पे आज डिस्कस करने वाले हैं। मुझे उम्मीद है कि ये सेशन आपको काफी पसंद आएगा, काफी कुछ नया सीखने को मिलेगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन से। सबसे पहले बात करते हैं सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन की। जैसे मैंने आपको कहा कि स्टैट्यूटरी बॉडी है, स्टैट्यूटरी बॉडी का मतलब कि कानून के द्वारा, लॉ के द्वारा बनाई गई बॉडी, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, क्योंकि इसका कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं जिक्र हमें देखने को नहीं मिलता है। और कानून के द्वारा बनाई गई इस बॉडी को अगर हम बात करें आरटीआई एक्ट की, देखिए आरटीआई एक्ट 2005 में इसका जिक्र हमें देखने को मिलता है सेक्शन 12 में, जिसे इसे काफी विस्तृत तरीके से डिस्कस किया गया है। अब ये एक इंडिपेंडेंट बॉडी के रूप में इसे बनाया गया है, एक ऐसी इंडिपेंडेंट बॉडी जो कि हर उस केस में दखल देती है, हर उस केस में इंक्वायरी करती है जहां पर पीआईओ, दैट इज हमारे जो पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर्स होते हैं अलग-अलग सरकारी विभागों में, अगर वो हमारी शिकायत नहीं सुनते हैं या फिर हमारी, हमें प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड करते हैं, उसके बाद हम अपील करते हैं उनके सुपीरियर्स को, अगर वहां पे भी सुनवाई नहीं होती है तो हम सीआईसी के पास पहुंच जाते हैं एंड सीआईसी उसका समाधान हमें देती है। बात करते हैं कॉम्पोजिशन की। देखिए कॉम्पोजिशन की अगर मैं बात करूं तो इसमें एक तो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर का प्रावधान है, तो सीआईसी में चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर का प्रावधान हमें देखने को मिलता है एंड इनके अलावा 10 इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स को अपॉइंट किया जा सकता है। ये 10 हमेशा अपॉइंट नहीं किए जाते हैं। आज की डेट में अगर मैं बात करूं तो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर के अलावा केवल 2 इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स ही अपॉइंट किए गए हैं, जिसकी वजह से सरकार को क्रिटिसाइज भी किया जाता रहा है। अब तो आज की डेट ये है जी। अब बात करते हैं कि इनको अपॉइंट कौन करता है। देखिए इन सबको यानी कि chief information commissioner and information commissioner को अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। प्रेसिडेंट अपनी मर्जी से किसी को अपॉइंट कर देंगे ऐसा नहीं है, प्रॉपर एक कमेटी का गठन किया जाता है। इस कमेटी में प्राइम मिनिस्टर चेयरपर्सन होते हैं, leader of opposition in Lok Sabha उसके मेंबर होते हैं और एक यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं जो कि नॉमिनेटेड बाय प्राइम मिनिस्टर होते हैं। इन तीनों की कमेटी जो है वो कुछ नामों को सजेस्ट करती है एंड उन्हीं नेम्स को क्या किया जाता है, इंफॉर्मेशन कमिश्नर एंड सीआईसी के रूप में यानी कि चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर के रूप में अपॉइंट किया जाता है। बात करते हैं टर्म्स की। देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि 2019 में इस एक्ट में एक अमेंडमेंट लाई गई थी। उस अमेंडमेंट के तहत यहाँ पर कहा गया कि कोई भी मेंबर जो है उनकी टर्म जो है वो तीन वर्षों की होगी। बेसिकली उस अमेंडमेंट में तो यही कहा गया है कि सरकार डिसाइड करेगी कि उस मेंबर की टर्म कितनी होनी है। 2019 की अमेंडमेंट से पहले ये था कि टर्म फिक्स थी, दैट इज फाइव इयर्स की टर्म फिक्स थी एक मेंबर को या चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर को पाँच वर्षों के लिए, या फिर 65 years of age whichever is earlier तब तक के लिए उस पोजीशन में रहने की इजाजत थी। लेकिन 2019 में जो अमेंडमेंट लाई गई उसमें ये, ये दारोमदार सरकार को दे दिया गया, सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दिया गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट तय करेगी कि कितनी टर्म हो सकती है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने उस अमेंडमेंट के तहत रूल्स जारी किए एंड उन रूल्स के मुताबिक आज की डेट में जो टर्म है वो तीन वर्ष यानी कि थ्री इयर्स या फिर 65 years of age whichever is earlier, ये आज की डेट में उनकी जो टर्म है वो निर्धारित की गई है। दूसरी बात ये कि ये जितने भी मेंबर्स हैं, चाहे वो इंफॉर्मेशन कमिश्नर हैं या फिर चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर हैं, they are not eligible for reappointment under the government of India and यहाँ पर वो एक ही बार अपॉइंट हो सकते हैं। अब बात करते हैं इनकी क्वालिफिकेशंस की। देखिए आर्टिकल 12 क्लॉज 5 में कुछ क्वालिफिकेशंस दी गई हैं जो कि चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर या फिर इंफॉर्मेशन कमिश्नर बनाए जाने के लिए जरूरी हैं। इसमें यह कहा गया है, देखिए दो तरह की, एक पॉजिटिव क्वालिफिकेशन यानी कि क्या होना चाहिए, एक नेगेटिव क्वालिफिकेशन की क्या नहीं होना चाहिए। दोनों को फुलफिल करना होता है तभी आपको अपॉइंट किया जा सकता है एज चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर या फिर इंफॉर्मेशन कमिश्नर। क्या होना चाहिए, तो इसमें बताया गया कि आप केवल उन्हीं व्यक्तियों को जो कि persons of eminence in public life हैं, with wide knowledge and experience in the fields of law, science and technology, social services, management, journalism, mass media and administration and governance, in fields में से किसी में भी आप माहिर हैं, किसी का भी एक्सपीरियंस लेकर चल रहे हैं, इंफॉर्मेशन आपके पास है, अच्छी नॉलेज है आपके पास, आप अपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल हैं। But at the same time यहाँ पर कुछ इन एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज दिए गए हैं और वो बताए गए हैं आर्टिकल 12 क्लॉज 6 ऑफ आरटीआई एक्ट 2005 में, जिसमें बताया गया है कोई भी ऐसा व्यक्ति जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो या फिर एमएलए हो किसी भी स्टेट या यूटी में, या फिर कोई भी ऐसी पोजीशन होल्ड करता हो which is office of profit और connected with any political party और carrying on any business, pursuing any profession, इन सभी व्यक्तियों को आप अपॉइंट नहीं कर सकते हैं एज सीआईसी यानी कि चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर या फिर इंफॉर्मेशन कमिश्नर। सो ये आपकी डिस्क्वालिफिकेशंस यहाँ पर आ गई हैं। इनको भी सरकार को ध्यान में रखना होता है, कमेटी को ध्यान में रखना होता है जब भी किसी का नाम सजेस्ट किया जाता है। अब बात करते हैं कुछ और, हम बात कर लेते हैं रिमूवल की। देखिए एक बार किसी व्यक्ति को चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर या फिर इंफॉर्मेशन कमिश्नर अपॉइंट कर दिया जाता है तो इसे रिमूव करने की भी जो पावर है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास ही है। किन ग्राउंड्स पे रिमूव किया जा सकता है, अगेन आपने जो पहले हमारे statutory bodies and constitutional bodies के ग्राउंड पढ़े थे वही सेम ग्राउंड्स हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई व्यक्ति जो कि इंफॉर्मेशन कमिश्नर है या फिर सीआईसी है, अगर एडजज्ड इंसॉल्वेंट यानी कि दिवालिया डिक्लेयर कर दिया जाता है दूसरा क्या है कि कन्विक्टेड इन एनी ऑफेंस जो कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की नजरों में, ओपिनियन में मॉरल टर्पिट्यूड को लीड करता है। तीसरा है engages during his or her term outside his or her office for pecuniary gains. चौथा है in the opinion of the president unfit to continue in the office due to infirmity of mind और बॉडी। पांचवा है he has acquired such financial और other interest which are likely to affect prejudicially his official function. So कहीं पे उसने कोई शेयर्स खरीद लिए या फिर कोई ऐसा फाइनेंशियल इंटरेस्ट गेन कर लिया जो कि उसके इस फंक्शन को इफेक्ट कर सकता है, तो ये डिस्क्वालिफिकेशन मानी जाएगी। इसके अलावा चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर या फिर इंफॉर्मेशन कमिश्नर को हटाने का एक और ग्राउंड है, दैट इज प्रूवन मिसबिहेवियर या फिर incapacity. Again the procedure is same, the drill is same कि अगर प्रूवन मिसबिहेवियर या फिर इनकैपेसिटी के ग्राउंड को यूज किया जाता है for the removal of them, इस केस में सबसे पहले प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के पास मैटर को रेफर करना होगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा एक इंक्वायरी कंडक्ट कराई जाएगी। इंक्वायरी के ग्राउंड्स के आधार पर अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया यहाँ पे सजेस्ट करता है कि उस मेंबर को हटा देना चाहिए, तभी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उस व्यक्ति को हटाएंगे, अदरवाइज नहीं हटाया जा सकता है। अब बात करते हैं कुछ और टर्म्स एंड कंडीशंस की। देखिए salary and allowance and other services की बात करूं तो एक बार सरकार ने जो सैलरी या अलाउंस या फिर अदर सर्विस कंडीशंस को आपको अपॉइंट करते समय आपके दिया है, उन टर्म्स ऑफ कंडीशन को आपके अगेंस्ट चेंज नहीं किया जा सकता। यस, उन्हें बढ़ाया जरूर जा सकता है। 2019 में यह हमें देखने को मिला कि सरकार ने जो रूल्स नए लेकर आए थे आरटीआई एक्ट के तहत, उन रूल्स में जो, जो सैलरी है उन्हें बढ़ाया है। सो ये हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। सो आज की डेट में लगभग ढाई लाख रुपए की सैलरी इन सभी लोगों को दी जाती है, चाहे वो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर हो या फिर इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स हो। सो ये हमने यहाँ पर अब देखा इनकी टर्म्स एंड कंडीशंस को, रिमूवल को एंड अपॉइंटमेंट को। अब बात कर लेते हैं पावर्स एंड फंक्शंस की। देखिए पावर्स एंड फंक्शंस में सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि एक डिपार्टमेंट में पीआईओज होते हैं, person that these are the officials, government information officials होते हैं, राइट नाउ ये जो इंफॉर्मेशन ऑफिसर होते हैं, अगर ये हमें इंफॉर्मेशन देने से फेल हो जाते हैं, हर डिपार्टमेंट में इनको लाना लाजमी होता है आरटीआई एक्ट के तहत, अगर ये इंफॉर्मेशन हमें नहीं दे, दे पाते हैं तो हम इनके सुपीरियर तक जा सकते हैं। अगर वहां पे भी हमें समाधान नहीं मिलता है तो हम जो है यहां तक जा सकते हैं, यानी कि सीआईसी में जा सकते हैं। अब क्या पावर्स हैं इनकी समझ लेते हैं। देखिए सबसे पहले कहता है जी, it is the duty of the commission to receive and enquire into complaint from any person. किस तरह के पर्सन से ये कंप्लेन रिसीव करते हैं। सो बेसिकली ये आपको डायरेक्टली इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं, आपको समझना होगा कि इनके पास तो कंप्लेन्स जा रही हैं जिनका समाधान नीचे नहीं हुआ। एंड ये कंप्लेन्स किस नेचर की हैं कि आपने इंफॉर्मेशन किसी डिपार्टमेंट से मांगी थी, आप वो इंफॉर्मेशन सही मांग रहे थे, आपको नहीं दी गई या अधूरी इंफॉर्मेशन दी गई या पैसा ज्यादा चार्ज कर लिया, इस तरह की कंप्लेन्स जाती हैं। चलिए सो, क्या कहता है जी? कहता है जी कोई ऐसा व्यक्ति जो कि किसी डिपार्टमेंट के पास अपनी इंफॉर्मेशन नहीं हासिल कर पाया किसी डिपार्टमेंट से, क्योंकि उस डिपार्टमेंट में पीआईओ यानी कि पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर अपॉइंटेड नहीं था, या फिर उस डिपार्टमेंट के पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर ने उस व्यक्ति को वो इंफॉर्मेशन देने से मना कर दिया, रिक्वेस्ट को रिजेक्ट कर दिया, या फिर जो इंफॉर्मेशन दी गई है वो स्पेसिफाइड टाइम लिमिट में नहीं दी गई है, जो इंफॉर्मेशन दी गई है उसके लिए जो फी चार्ज की जा रही है वो काफी ज्यादा अनरीजनेबल मानी जा रही है, या फिर कहता है जी जो इंफॉर्मेशन दी जा रही है वो इनकम्प्लीट, मिसलीडिंग या फिर फॉल्स है, या फिर इंफॉर्मेशन से जुड़ा हुआ कोई और मुद्दा हो, तो इन सभी मुद्दों में कंप्लेन की जा सकती है सीआईसी तक। अब कहता है जी कंप्लेन होने के बाद होगा क्या? सीआईसी यानी कि चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर या फिर इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स के पास जब ये कंप्लेन जाएगी तो वो अपनी तरफ से सुओ मोटो ग्राउंड्स पे, सुओ मोटो बेसिस पे एक इंक्वायरी कंडक्ट कर सकते हैं, इंक्वायरी ऑर्डर कर सकते हैं। अब ये जो इंक्वायरी ऑर्डर करते समय कमीशन के पास एक सिविल कोर्ट की पावर्स हो जाएंगी। सो जो सिविल कोर्ट के पास पावर्स होती हैं ट्रायल कंडक्ट करते टाइम, वो यहां पर इनके पास भी आ जाएंगी। सो सिविल कोर्ट की कौन सी कौन सी पावर्स इनके पास हैं? कहता है जी समनिंग और enforcing attendance of any person और compelling them to give oral और written evidence on oath and to produce documents as they think are required. So ये यहां पर एक तो पहली पावर होगी कि किसी को आप समन कर सकते हो, बुला सकते हो, उनसे एविडेंस ले सकते हो, ओरल रिटन एविडेंस, शपथ पत्र पे आप उनसे एविडेंस ले सकते हो। दूसरा क्या है, डिस्कवरी और इंस्पेक्शन ऑफ डॉक्यूमेंट्स, आप उनसे डॉक्यूमेंट्स मंगवा सकते हो। लेट्स से किसी पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर से, पीआईओ से आप डॉक्यूमेंट वगैरह मंगवाना चाहते हैं तो वो आप यहां से मंगवा सकते हैं। एफिडेविट पे आप एविडेंस ले सकते हो। Requisitioning any public record from any court और ऑफिस, सो कोर्ट या ऑफिस से पब्लिक रिकॉर्ड भी ये ले सकते हैं। इशूइंग समन फॉर एग्जामिनेशन और witnessing of documents, any other matter which may be prescribe. So ये सारी की सारी पावर्स आप देख रहे हैं कि इनके पास दी गई हैं। कहता जी during the inquiry of the complaint the commission may examine any record which is under the control of public authority and no such record may be withheld from it on any ground. So हर तरह का रिकॉर्ड जो है सीआईसी को देखने की जो पावर है वो दी गई है। कहता जी पब्लिक रिकॉर्ड जो है वो हर तरह के सीआईसी मंगवा सकता है। अब बात करते हैं, कहता जी commission has power to secure compliance of its decision from public authority, this includes किस किस तरह के यहाँ पर जो डिसीजंस है वो यहाँ पर कंप्लाई करने के लिए मजबूर कर सकता है सीआईसी पब्लिक अथॉरिटी को। तो उसमें ये सारी चीजें आ गई जहां पर पब्लिक इंफॉर्मेशन प्राप्त करने के लिए पब्लिक अथॉरिटी को मजबूर किया जा सकता है, पब्लिक अथॉरिटी को अपॉइंट करने के लिए पीआईसी यानी कि पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर्स को अपॉइंट करने के लिए मजबूर किया जा सकता है सीआईसी के द्वारा, इंफॉर्मेशन और कैटेगरीज ऑफ इंफॉर्मेशन को पब्लिश करने के लिए यहाँ पर मजबूर किया जा सकता है, making necessary changes to practices relating to management, maintenance, destruction of records, enhancing training provisions for officials on the right to information, seeking an annual report from the public authority on compliance with this act. So ये सारे की सारी चीजें आप देख सकते हैं जो कि पावर्स हैं क्या पावर्स हैं कि किस तरह के decisions after inquiry CIC impose कर सकता है पब्लिक अथॉरिटी पे, राइट। सो ये सारी की सारी पावर्स, इवन पेनल्टी की भी यहाँ पे पावर्स दी गई हैं, ये सारी की सारी पावर्स सीआईसी के पास दी गई हैं। अब कहते हैं जी commission submits an annual report to the central government, जो कि हमें हर स्टैट्यूटरी बॉडी के केस में देखने को मिलता है, with regard to the implementation of this act की हमने क्या-क्या कदम उठाए, क्या-क्या केस आए, किस तरह के केस आए, वो सारी एनुअल रिपोर्ट एक सरकार के पास जाती है। सेंट्रल गवर्नमेंट इस रिपोर्ट को पार्लियामेंट के दोनों सदनों के सामने पेश करती है। कहता है जी when a public authority does not conform to the provisions of this act, the commission may recommend to the authority steps which ought to be taken for promoting such conformity. अब दूसरा यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये कि जो भी डिसीजन होगा सीआईसी का वो बाइंडिंग होगा किसी भी पब्लिक अथॉरिटी के ऊपर, यहाँ पर कोई अपील का प्रावधान हमें देखने को नहीं मिलता है। सो ये था जी सीआईसी यानी कि सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, जो कि आज हमने डिस्कस किया। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना, शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले सेशन में फिर मिलेंगे। Till then thank you, have a great day ahead.